हेलो क्रियेटर्स वेलकम तू माई चैनल एलिट आर्ट हेलो क्रियेटर्स अगर आपने लास्ट वीडियो देखा है तो आपको बता होका कि हम यहाँ पर हैरीपोर्टर की थीपर बट्रिप डेकोरेशन की तैयारी कर रहे हैं तो लास्ट वीडियो में हमने बनाया स्रिप्शेन बोक्स में दी हूए है तो आप उदार से इस आपकेक्वीर देख सकते में हाँ या फिर अप चनल में जाकर भी देख सकतें तो आज्सके इस वीडियो में हम बनायेंगे बटड़ै बैच बनायेगे औरthenी टोपर भी बनायेगे तो यह के बनाये के लिए मैंने केंडी चॉकलेट को रैप करके उसको पैकेट में रखने के लिए कि मैंने ये हनी डिप का केंपलेट निकाला हुआ है यह लिखे तो उस प्रिंट आउट को भी हम इस वीडियो में कवर कर लेगे कि कैसे उसको कटिंग करते और किस तरीके से ताकि हमें जब गिफ्ट करनी हो को अबेडी में आपको यह अथे पैक कर दो हैं है दूसरा में हैरी पोटर के जो हाउस है हमे ऐसे सबीके प्रिंट आउट के और यह यूज यह फोटो प्रिंट ही निकाले हुए थाकशिए रहे ह沒錯 आपट के बैच बनाने के लिए रहा और यहाँ पर मैंने कुछ केक टॉपर और फूड़ डिकाल लिये हैं उसको भी हम कवर करेगे यहा इने कुछ बैनर के पोस्टर भी निकाले हुए양े बैंबर के लिए भी निकाले हुए तो आच में अब Keanu ये में मैंने फोटो पेपर लिया हुआ है और तो चलिए अभी उसको हम कट कर देते हैं और कट करने के बाद हम लगाएगे पीन जो यह पीन है उसको ब्रॉच पीन बोलते हैं या साधी पीन भी बोलते हैं यह आपको ऑनलाइन इजिली अवेलेबल हो जाएगा उसको हम फैवी बॉं है अब कट करने के बाद हम उसके दोनों तरफ इस तरीके से डबल सैडेट टेप लगा देगे अब बनाते हैं केक टॉपर तो यह केक टॉपर और यह फूड टैग है वह दोनों ही मैंने फोटो पेपर पे ही प्रिंट किया हुआ है तो यहां पर पीछे हम इस तरीके से टू क्या है वर फुन करके उसको हम थ्रेड से टाय करने के जो हम रिटरर की ब ceram कि बैग देगे उस में आप बारी है बैनर की प्रिंट किया हुआ तो इस वज़े से सभी पेपर को मैंने पूरे सेलो टेप से कवर कर दिया है कि इसके बाद हम 5 से हॉल कर देगे एक बैनर में हम तीन होल करेंगे तो इस तरीके से मैं यह सभी बैनर को रेडी करके रखा हुआ है अब हमें गोल्डन ठ्रेड लेना है और उसको इस तरीके से नीचे से तीनों हॉल में से इस तरीके से हमें निकालना हैं जले मैं आपको दुसरा भी लगा के दिखाती हूं अब सेम इसी प्रोसेस से सबी बैनर को लगा देगे हैं चलिए अभी साथ में हम डिमेंट टोर्विट बना ही लेते हैं तो इसके लिए मैंने यहां पर एक गार्वेज बेग लिया हुआ है बड़ा वाला और मेरे पास यह फूट बास्केट है तो वह मैंने एक बास्केट ले रही हूँ और उसके हमें कट कर ले जाए चलिए फटा में से कट कर ले क्यों मैं उसके पार में आपको देगा हुआ है जो बास्केट है हम उसके अंदर रखते के फिट कर देगे तो यह हो गया ऐसे अब हमने इसको थड़की मदद से उसको टाई कर देना है और इसके उपर से यहां आपे इसे एक हॉल में डालना है उसके बाद अंदर से हम टाई कर लेगे हैं तो यह देखिए हमारा जो डिमेंटर है वो रह लिए तो चले में इसको हैंक करके निखाते हूं कि वह कैसा दिख रहा है तो चले आज के वीडियो में इतना ही आगे के next वीडियो में हम बनाएगेheres pero CPR कोणिश पिक्सी का केज बनाएगे हो चानल का केज बनाएगे और सासमेan सिलिंग के लिए हम केंडल की डेकोरेशन कारेगे तो इसलिए चैनल पर बने रहे हैं और तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियां तो जल्दी से जालती से सब्सक्राइब इसलिए और यह वीडियो आपको पसंद आए तो या लाइक कर दीजिये और साथ में आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में भी कॉमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो के सा लगा और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फोड़ो कर सकते हैं तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई-बाई